हेलो दोस्तों, कैसे हो? तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में आप सबका स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज के इस नए वीडियो में लोग बात करने वाले ओडीआई वर्ल्ड कप के नेक्स्ट मैच के बारे में, जो कि होने वाला है न्यूजीलैंड और इंग्लैंड, इन दोनों टीमों के बीच में। दोस्तों ये मैच रात को 3:30 AM को स्टार्ट होगा। वेन्यू होने वाला है Eden Park Auckland, same venue जिस पे कल मैच हुआ था, ठीक है। अब एक इंटरेस्टिंग मैच है, बहुत बढ़िया मैच है, because ये बहुत बड़ा मैच है। इस मैच को जो टीम हारेगी वो ऑलमोस्ट इस टूर्नामेंट से नॉकआउट हो जाएगी। और न्यूजीलैंड इंग्लैंड ऐसी दो टीम्स थी जो लग रहा था कि ये दोनों टीम्स तो क्वालिफाई होनी चाहिए प्लेऑफ्स में, एटलीस्ट इंग्लैंड इंग्लैंड तो टॉप टू टीम्स में थी जो क्वालिफाई होनी ही चाहिए थी, और न्यूजीलैंड थर्ड टीम हो सकती थी, फोर्थ टीम हो सकती है because home team है। बट अभी ऐसा सिचुएशन आ चुका है कि इन दोनों में से कोई एक ही टीम हो, हो सकती है qualify, second team mostly disqualify हो जाएगी इस मैच को हारने के बाद। तो ये दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट मैच रहेगा, अपना हंड्रेड परसेंट देने वाले हैं दोनों टीम्स और मजा आने वाला है, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले सिंपल है, Telegram चैनल से ज्वाइन हो जाना। Telegram चैनल पे जाने के बाद वुमेन्स मैचेस के रिजल्ट्स देख लो, टेस्ट मैचेस के रिजल्ट्स देख लो, अगर आपको अच्छे लगे तो ज्वाइन होना। कल का भी मैच देख लो, मेग लैनिंग हमारे पास थी 98 97 बना गई, अंडर I think उनका सिलेक्शन बहुत ज़्यादा कम था। डार्सी ब्राउन तो किसी के पास नहीं, मतलब बिल्कुल ना के बराबर सिलेक्शन था, वो तीन विकेट ले गई, दोनों हमारी टीम में थी। वन साइड हम लोग जीते और रेगुलरली हम लोगों ने womens world cup में ये किया हुआ है। अब जाके Telegram चैनल पे रिजल्ट्स चेकआउट कर सकते हो। Telegram चैनल की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। गाइस अब बात करते हैं पिच रिपोर्ट के बारे में। तो बस कल क्या बोलते हैं, मतलब आज ही ये मैच हुआ है, because मैं अभी मैच वीडियो शूट कर रहा हूँ नाइनटीन को, और ये जो मैच हम लोग कवर करने वाले वो ट्वेंटी को रात को साढ़े तीन बजे स्टार्ट होगा। तो आज ये मैच पूरा मैंने मैच देखा। पिच की अगर बात करें तो बहुत सॉलिड पिच थी बैटिंग के लिए, एक ड्रॉप इन विकेट है, बहुत सॉलिड बैटिंग विकेट देखने को मिली, जहाँ पे पेसर्स के लिए बिल्कुल कुछ नहीं था, स्पिनर्स के लिए भी just hint of movement spin था, बाकी कुछ नहीं था, ठीक है। बट बाउंस था विकेट में, ठीक है, अच्छा खासा पिच में बाउंस था, बट पिच बैटिंग के लिए बहुत सॉलिड थी। मुझे लगता है सेम पिच पे नेक्स्ट मैच होना चाहिए, ये जो वाला मैच है ये सेम पिच पे होना चाहिए। तो हो सकता है कि डे मैच के चक्कर में और ऑलरेडी हंड्रेड ओवर्स इस पिच पे हो चुके हैं, तो पिच को पिच में स्पिनर्स को हेल्प मिले इस मैच में, हो सकता है कि स्पिनर्स को हेल्प मिले, ये थोड़ा देख के चलोगे। बट फिर भी बैटिंग के लिए पिच अच्छी रहेगी, पिच में बाउंस है, थोड़ा बहुत भी अगर टर्न मिला तो फिर स्पिनर्स अच्छा कर सकते हैं, बट बाउंस का यूज पेसर्स भी अच्छे से कर सकते हैं अगर अच्छे से बॉलिंग करे तो। पिछले मैच में देखो इंडिया ने 277 बना दिए थे और ऑस्ट्रेलिया ने बहुत ईजिली 280 बना दिए थे, लास्ट ओवर में जीते थे, बट बहुत कंफर्टेबल लग रहे थे और बहुत सॉलिड बैटिंग करती सबने, ठीक है। बात करते हैं न्यूजीलैंड की, तो देख सकते हो पाँच में से ये लोग तीन मैचेस जीते हैं, दो मैचेस माफ़ करना तीन मैचेस हारे हैं, दो ही मैचेस ये लोग जीते हैं। इस मैच को अगर जीतेंगे तो फिर इनके तीन मैचेस हो जाएंगे जीतने के, और फिर लास्ट मैच इनका इजी टीम के सा-, सामने I think Bangladesh या फिर पाकिस्तान किसी एक के सामने है, तो वो आप इजीली जीत जाएंगे। तो ये फिर एट पॉइंट्स के साथ मतलब एंड कर सकते हैं टूर्नामेंट को और क्वालिफाई होने के इनके चांसेस बन सकते हैं। बट अगर इस मैच को हार गए तो मोस्टली टूर्नामेंट से नॉकआउट हो जाएंगे। पिछले मैच में ब्रुक हॉलीडे खेली थी, किसके जगह पे? ये हेली जेनसन के जगह पे, हेली जेनसन के जगह पे भी देखने लायक बनेगा क्या चेंज होगा।
अब सुजी बेट्स की बात करें, एक ही मैच में रन बने सेवेंटी की पारी। सोफी डिवाइन की बात करें तो 93 की बढ़िया पारी खेली थी पिछले मैच में, उससे पहले एक हंड्रेड भी लगा चुकी है। अमिलिया केयर कंसिस्टेंटली अच्छा कर रही है। एमी सैदरवेट की बात करें, पिछले मैच में रन नहीं बने थे, बाकी मैचेस में उन्होंने रन बनाए हैं। मैडी ग्रीन इनके रन बने हैं, ज़्यादा नहीं बट थोड़े बहुत रन बनाए हैं। कैटी मार्टिन पहले दो मैचेस में रन बने थे, पिछले दो मैचेस में ज़्यादा कुछ नहीं किया बट स्टिल इंपॉर्टेंट है। फ्रांसिस मकाई ऑलराउंडर है, थोड़ी बहुत बैटिंग देंगी बट मोस्टली बॉलिंग देने वाली है। हेली जेंसन पिछले मैच में खेली नहीं थी, जेस्केर बैटिंग कर लेती, ली तहु बैटिंग कर लेती। ब्रुका हॉलीडे पिछले मैच में खेली थी, ट्वेंटी बनाए थे ट्वेंटी बॉल में, थोड़ी बहुत बॉलिंग करती है। ली तहु अब तक बहुत अच्छी रही है, पाँच मैचेस में नाइन विकेट्स निकाले हैं, ठीक है। जेस केयर की बात करें तो इनको पाँच मैच में सिर्फ तीन विकेट्स मिली है, ये कंसर्न रहा है न्यूजीलैंड के लिए। हाना रोई की बात करें, हर मैच में इनको एक एक विकेट मिल गया है, तो ये इंटरेस्टिंग है। सोफी डिवाइन की बात करें, इनको पिछले मैच में बॉलिंग इन्होंने करी थी, एक विकेट ले गई थी बिकॉज इनका एक बॉल एक बॉलर शॉर्ट था, तो ब्रुका हॉलीडे को खिला था हेली जेंसन के जगह पे, तो सोफी डिवाइन ने पाँच ओवर बॉलिंग करी थी। अमेलिया केर की बात करें, कंसिस्टेंट रही है, अब तक आठ विकेट्स निकाल चुकी है पाँच मैचेस में, पिछले मैच में भी तीन विकेट्स ले गई थी। हेली जेंसन की बात करें, जब तीन मैचेस खेले चार विकेट्स इन्होंने निकाली थी, पिछले मैच खेली नहीं थी। फ्रांसिस मकाई पिछले मैच में इन्होंने एक्चुअली डेथ ओवर में बॉलिंग करी थी, टोटल पाँच विकेट्स अब तक निकाले हैं और पिछले मैच में दो विकेट्स निकाले थे। एक अच्छी right arm off break spinner है जो थोड़ी बहुत बैटिंग कर लेती है। एम एस सैदरेट एक part time off break spinner है। फ्रान जोनस पहले मैच में खेली थी, उसके बाद इनको चांस नहीं मिला है खेलने का। इंग्लैंड की बात करें, चार में से तीन मैचेस ये लोग हार चुके, एक ही मैच इन्होंने जीता है। अगर इस मैच को इंग्लैंड जीत जाती है तो उनके बचे हुए दो मैचेस ना वीक टीम के अगेंस्ट है, जहाँ पे लोग इजीली जीत जाएंगे, तो फिर इनके भी चार मैचेस हो जाएंगे विन के, पर अगर हार जाएंगे तो फिर मोस्टली नॉकआउट हो जाएंगे। कुछ इस तरीके से इनकी प्लेइंग इलेवन रही थी पिछले मैच में, आई डोंट थिंक कोई भी चेंज होगा। अब टैमी ब्यूमंट पहले तीन मैचेस में रन बने, पिछले मैच में रन नहीं बने थे बट कंसिस्टेंट है। डैनियल वॉइड अब तक टोटल आउट ऑफ फॉर्म रही, पहले दो मैचेस में नीचे बैटिंग करी थी, पिछले दो मैचेस में ओपन किया बट रन नहीं बने। हेदर नाइट ने पिछले मैच में फिफ्टी थ्री की एक अच्छी पारी खेली थी। नेट सिवर ने फोर्टी फाइव की एक अच्छी पारी खेली थी फोर्टी सिक्स बॉल में और एक हंड्रेड भी लगा चुकी है अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया, ठीक है। एमी जोन्स ने एक फिफ्टी थ्री की अच्छी पारी खेली हुई, बाकी तीन मैचेस में रन नहीं बने। सोफिया डंकले हर मैच में कुछ ना कुछ कैमियो खेले हैं, twenty eight, thirty eight, twenty six, seventeen run. Katherine Brunt batting कर लेती है, सोफिया एक्लेस्टन थोड़े बहुत रन बना सकती है, केट क्रॉस भी थोड़े बहुत रन बना सकती है। लॉरेन विनफील्ड हिल पहले दो मैचेस में खेली थी, अगले दो मैचेस में इनको ड्रॉप किया है और डैनियल वॉइड से ओपनिंग करवाई है। अब बैटिंग में सॉरी बॉलिंग में देखोगे तो कैथरीन ब्रुंट चार मैचेस में इनको सिर्फ एक ही विकेट मिला जो पहले मैच में मिला था। एना श्रुबसोले पहले दो मैच में इनको एक भी विकेट नहीं था, बट पिछले दो मैचेस में ये चार विकेट निकाल चुकी है और बहुत अच्छी बॉलिंग करी है और यहाँ पे इनको बाउंस भी मिलेगा तो और भी अच्छा कर सकती है with new ball. Nat Sciver इनको चार मैच में मिली है चार विकेट, पिछले दो मैचेस में इन्होंने चार चार ओवर ही बॉलिंग करी, ये थोड़ा देख के चलोगे। केट क्रॉस पिछले दो मैच में दो विकेट है, पहले दो मैच में इनको कोई विकेट नहीं मिला था। सोफी एक्लेस्टन अच्छी बॉलिंग रही है, टोटल चार मैचेस में इन्होंने निकाली है पाँच विकेट्स। हेदर नाइट ने तीन मैचेस में बॉलिंग करी, कोई विकेट नहीं मिला। शार्लेट डीन पिछले मैच में हमारे लिए गेम चेंजर रही थी, जिनका सिलेक्शन ना के बराबर था, बट हमारी टीम में थी, चार विकेट ले गई थी, दो ही मैचेस खेली, पाँच विकेट्स निकाल चुकी है, अगेन इंपॉर्टेंट पिक रहेगी।
हेड टू हेड स्टैट्स देख लेते हैं जब दोनों टीमों के बीच में न्यूजीलैंड में मैचेस हुए हैं तो टोटल 16 मैचेस हुए हैं, जिसमें 11 मैच इंग्लैंड जीता है, 4 मैचेस न्यूजीलैंड ने जीते, एक मैच नॉट रिजल्ट रहा है। और ये 2005 के बाद 2005 के बाद जो मैचेस हुए उसके मैं आपको स्टैट्स दे रहा हूँ। इंग्लैंड की ओर से हेदर नाइट देखो ट्वेंटी थर्टी थ्री का एवरेज है, बट टैमी ब्यूमंट देखो 81 का एवरेज है सिर्फ 6 मैचेस में, तो इंटरेस्टिंग है। नेट सिवर का भी 39 का एवरेज है, तो तीनों ने एक्चुअली ठीक ठाक किया हुआ है। एमी जोन्स का 32 का एवरेज है 5 मैचेस में सिर्फ 65 रन है, ये थोड़ा देख के चलना बिकॉज बैटिंग कम मिली है। डैनियल वाइट का खराब एवरेज है, लॉरेन विनफील्ड हिल के भी खराब एवरेज है। आन्या श्रुबसोल सिक्स मैचेस में टेन विकेट्स है, केट क्रॉस को फोर मैचेस में ही नाइन विकेट्स है, इंटरेस्टिंग। कैथरीन ब्रून को ट्वेल्व मैचेस में नाइन विकेट्स है। हेदर नाइट ने ग्यारह मैचेस में से सात मैचेस में बॉलिंग करी और सात विकेट्स निकाली है। नेट सिवर ने आठ मैचेस में से चार मैचेस में बॉलिंग करी हुई है और छः विकेट निकाली है और सोफी एक्लेस्टन को तीन मैचेस में दो विकेट्स है। अब न्यूजीलैंड की ओर से देखोगे तो एमी सेदरवेट है, इनका एवरेज देखो फोर्टी का है अगेंस्ट इंग्लैंड क्वालिटी, ठीक है। कैटी मार्टिन का सिर्फ ट्वेंटी नाइन का एवरेज है, सूजी बेट्स का सिर्फ 28 का एवरेज है, सोफी डिवाइन का सिर्फ 18 का एवरेज है। तो बाकी तीन बैटर्स ने स्ट्रगल किया हुआ है। ब्रुका हॉलीडे का जरूर 55 का एवरेज है, बट इन्होंने सिर्फ तीन ही मैचेस खेले हुए हैं। अमिलिया केर का 43 का एवरेज है, बट तीन ही मैचेस खेले हुए हैं। मैडी ग्रीन ने टू मैचेस में 14 रन बनाए हैं। अब विकेट्स में आपको सोफी डिवाइन मिलती है थर्टीन मैचेस में सिर्फ एट विकेट्स, थोड़ा कम बॉलिंग करती है। Amelia Kerr Kerr three matches four wickets, Lea Tahuhu nine matches में सिर्फ फोर विकेट्स, ये भी कंसर्न है। Jess Kerr two matches three wickets, Hayley Jensen three matches two wickets, Brooke Holliday three matches two wickets, Hannah Rowe कोई विकेट नहीं, फ्रांसिस मकाई में दो मैचेस में कोई विकेट नहीं। दोस्तों बनाते हैं स्मॉल लीग की टीम, ठीक है। क्रेडिट के इश्यूज आने वाले हैं, सिर्फ आधा क्रेडिट कम पड़ने वाला है। Wicket keeper section Kate Martin, Amy Jones कोई भी ले सकते हैं। एमी जोन्स नंबर पाँच पे आती है, केट मार्टिन नंबर छः पे आती है, ठीक है। केट मार्टिन ने बैटिंग वैसे अच्छी करी पहले दो मैचेस में, एमी जोन्स ने सिर्फ एक ही मैच में बैटिंग अब तक अच्छी करी है। आप कोई भी ले सकते हो, ठीक है, आपकी मर्जी, बिकॉज दोनों मतलब अच्छी बैटिंग विकेट है और रन बना सकते हैं दोनों। ये आपका कॉल रहेगा, मैं एमी जोन्स के साथ जा रहा हूँ अभी के लिए। Batting section Amy Satterthwaite definitely, Tammy Beaumont, ये दो पिक्स तो मैं लेके चलो। एमी सेदरवेट ने रन भी बनाए हैं, अच्छी लगी भी है, जरूरत पड़ने में थोड़ी बहुत बॉलिंग कर लेती है। टैमी ब्यूमंट कंसिस्टेंट रही है। अब मुझे हेदर नाइट को लेना जरूर है, बट मुझे आधा क्रेडिट कम पड़ने वाला है, मैं आपको आगे बताऊंगा। सोफिया डंकले रन बने हैं बट थोड़ा नीचे बैटिंग करती है। डैनियल वॉइट ओपन कर रही है बट बिल्कुल रन नहीं बने। सुजी बेट्स एक ही मैच में रन बनाए थे, बाकी तीन मैच बाकी चार मैचेस में बिल्कुल रन नहीं बने, ये भी कंसर्न है। क्रेडिट का भी इशू आने वाला है, बट आपके लिए गेम चेंजिंग पिक बन सकती है। मैडी ग्रीन मिडल ऑर्डर में आएगी, ब्रुका हॉलीडे थोड़ा नीचे आएगी बट पिछले मैच में ट्वेंटी फोर रन भी बनाए थे और इनके हेड टू हेड स्टैट्स भी ठीक है, थोड़ी बहुत बॉलिंग करती है जरूरत पड़ने पे। विनफील्ड हिल के खेलने के चांसेस कम है, बट एमा लम, जिस तरीके से विनफील्ड हिल फ्लॉप रही थी, फिर डैनियल वाइट को ओपन करवाया, डैनियल वाइट फ्लॉप रही तो एमा लम को चांस मिल सकता है एज अ ओपनर, इनका थोड़ा देख के चलो और ये आपके लिए क्रेडिट्स मैनेज करने का काम कर सकती है। Allrounder section Amelia Kerr, Nat Sciver, Sophie Devine, ये तीन प्लेयर्स तो मैं लेने वाला हूँ। इवन मैं ली तहू को भी इस मैच में प्रेफर कर रहा हूँ, क्यों? बिकॉज इस पिच पे ना बाउंस था और इनके पास पेस है, तो अच्छे पेस के साथ अगर इन्होंने अच्छे लाइन लेन के साथ बॉलिंग करी ना तो ये डेडली साबित हो सकती इस पिच पे, बिकॉज अच्छा खासा यहाँ पे बाउंस मिल रहा था। तो अभी के लिए मैं इनको प्रेफर कर रहा हूँ। अगर ये विकेट लेगी तो सीधा दो दो तीन तीन ले जाएगी, वरना फिर एक भी विकेट नहीं लेगी, देख के चलना। बट ये थोड़ी बहुत बैटिंग भी कर लेती है। इनके जगह पर कैथरीन ब्रून को ले सकते हो, बट मैंने जैसे बोला कि आधा क्रेडिट का इशू आने वाला है और क्रेडिट के इश्यूज आने ही वाले हैं, तो मैं नहीं ले पाऊंगा। बट ये भी ठीक प्लेयर है, मतलब अच्छी प्लेयर है, ऑब्वियसली अब तक परफॉर्मेंस उतना अच्छा रहा नहीं है, बैटिंग भी कर लेती है, ठीक है। बॉलिंग सेक्शन, अब यहाँ पे सोफी एक्लेस्टन तो एक ऑब्वियस चॉइस बन जाती है मेरे लिए, जिनके बिना मैं जाने नहीं वाला। शार्लेट डीन को मुझे लेना ही पड़ेगा आठ क्रेडिट्स में टू मैनेज क्रेडिट्स। पिछले मैच में भी हम लोगों ने लिया था, बट क्या इस मैच में लिया ही जाना चाहिए? नहीं, आप कर सकते हो इनको ड्रॉप अगर आपके पास क्रेडिट्स है, बिकॉज पिच में उतना कुछ स्पिनर के लिए हेल्प नहीं था आ, कल के मैच में। अगर हो सकता है देखो सेम पिच में अगर मैच हुआ तो स्पिनर्स को हेल्प मिल भी सकता है, तो सेपर साइड में आप इनको लेके चल सकते हो। अन्या श्रुबसोल पिछले दो मैचेस में चार विकेट्स निकाल चुकी, अच्छी बॉलिंग करी, फॉर्म में रिटर्न आई है। जेस कर ती मतलब पांच मैच में इनके नाम पे बिल्कुल ज़्यादा विकेट्स नहीं, सिर्फ तीन ही विकेट्स इन्होंने अब तक निकाली, बट ये बैटिंग भी ठीक ठाक कर लेती है। फ्रांसिस मकाई बैटिंग कर लेती है, प्लस पिछले मैच में इन्होंने डेथ में बॉलिंग भी करी थी, ठीक है। और स्पिनर्स को थोड़ा बहुत हेल्प मिल भी सकता है। राइट आर्म ब्रेक स्पिनर है, ठीक स्पिनर है, विकेट्स निकाल सकती है, तब इनको मोस्टली विकेट्स मिलेगी जब बॉलर्स मतलब बैटर्स इनके अगेंस्ट रन बनाने की कोशिश करेंगे, अदरवाइज इनको शायद से विकेट ना मिले, तो ये भी थोड़ा नोट करके चलना, ठीक है। केट क्रॉस ट्राई कर सकते हैं, हेड टू हेड स्टैट बहुत इंप्रेसिव है और कोई मैं यहाँ पे रिकमेंड नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। मैं भी थोड़ा कंफ्यूज हूँ इन तीनों में से किसके साथ जाओ। आन्या श्रुबसोल एक सेफ ऑप्शन आप जा सकते हो, बट मैं जेस कर और फ्रांसिस मगा इन दोनों में से भी किसी एक का सोच रहा हूँ कि इन दोनों में से किसी एक को प्रेफर करूँ, बट किसे प्रेफर करूँ ये थोड़ा सा मैं कंफ्यूज्ड हूँ। अभी के लिए मैं कन्फ्यूजन हटा के अन्या श्रुबसोल को ही प्रेफर कर लेता हूँ, बट मेरे फाइनल टीम में हो सकता है मैं श्रुबसोल के जगह पे जेस केर या फिर फ्रांसिस मकाई को ले लूँ, ये चेंज मैं कर सकता हूँ। अब हमारे पास नाइन क्रेडिट्स बचे, हमें लास्ट प्लेयर लेना जो हमें बैटिंग सेक्शन में लेना है। हेदर नाइट मुझे लेनी थी, बट मेरे पास आधा क्रेडिट नहीं है। मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बोल दिया था मुझे आधा क्रेडिट कम पड़ रहा है और मैनेज भी नहीं कर पा रहा हूँ मैं, मतलब किसे ड्रॉप करूँ किसे लूँ वही समझ में नहीं आ रहा है, तो नहीं हो पा रहा है मैनेज एक्चुअली, क्योंकि आठ क्रेडिट में भी और कोई प्लेयर नहीं, वरना मैं ली तो को ड्रॉप करके आठ क्रेडिट वाला कोई प्लेयर ले लेता, बट वो भी मेरे पास अभी नहीं है। तो मजबूरन मुझे क्या करना पड़ेगा पता है, सोफिया डंकले थोड़ा नीचे बैटिंग करते, डैनियल वाइट ओपन करते, इन पे रिस्क लिया जा सकता है, बट इनके बिल्कुल रन नहीं बने हैं अब तक, बट ले सकते हो रिस्क। मैडी ग्रीन है जो मिडल ऑर्डर में आ सकती है, इनको इन्होंने ठीक ठाक रन बनाए हुए हैं, थोड़ा बहुत इन्होंने रन बनाए हैं तो इन पे आप जा सकते हो। ब्रुक हॉलीडे जरूरत पड़ने में थोड़ी बहुत बॉलिंग दे देती है, बट मैं भी कंफ्यूज यहाँ पे कोई भी मुझे उतना कॉन्फिडेंस नहीं दे पा रहा है, बट मुझे कोई ना कोई तो लेना ही पड़ेगा टू मैनेज, मतलब क्रेडिट्स नहीं मेरे पास। तो मैं अभी के लिए वाइट पे थोड़ा सा रिस्क ले रहा हूँ और वाइट को मैं अपनी टीम में प्रेफर कर रहा हूँ। और गाइस कुछ इस तरीके से बनेगी मेरी टीम। अगर आपके पास आधा क्रेडिट है आप हेदर नाइट को ही प्रेफर करना, ठीक है, ये बात याद रखना। और एक कन्फ्यूजन मेरा आना श्रुबसोल के जगह पे मैं फ्रांसिस मकाई या फिर जेस केयर के जेस कर के बारे में सोच रहा हूँ, तो वो चेंज मैं कर सकता हूँ। अभी के लिए टीम है captain vice captaincy Amelia Kerr Amelia Kerr मेरी कैप्टन बनती है, वीसी नेट सीवर, ठीक है। ये मेरे हो गए कैप्टन वाइस कैप्टन, दोनों प्रॉपर ऑलराउंडर से, और मुझे लगता है इस पिच पे बैटिंग भी अच्छी कर सकते हैं, बॉलिंग से ज़्यादा हो सकता है बैटिंग अच्छी कर जाए नेट सीवर, और अमेलिया केर दोनों में अच्छा कर सकते हैं, बिकॉज थोड़ा बहुत इनको टर्न मिल सकता है इस पिच पे, ठीक है। तो ये हो गए मेरे कैप्टन वाइस कैप्टन। बाकी देखो Tammy Beaumont grand league captain, Amy Satterthwaite grand league captain, इनको करो ट्राई। इवन हेदर नाइट हो गई, उनको ट्राई करो अपने ग्रैंड लीग में captain vice captain. Suzie Bates को रोटेट करो, because ये पिच ना बहुत अच्छी थी बैटिंग करने के लिए और बैटर्स यहाँ पे इंजॉय कर सकते हैं। तो जरूर याद रखना बैटर्स को कैप्टन वाइस कैप्टन आप लोग ट्राई कर सकते हो। फाइनल अपडेट्स के लिए Telegram चैनल से जुड़ना, रात को तीन बजे आपको सारे फाइनल अपडेट्स मिलेंगे और Telegram चैनल की लिंक आपको कमेंट सेक्शन में फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगी। Thank you so much guys for watching.